कि वैसे चिकन जो है हम अक्सर लंच और डिनर में बनाते हैं लेकिन यही बन सकता है स्नैक में भी और एकदम बढ़िया कैसे आईए देखते हैं हम बनाने जा रहे हैं क्रिस्प चिकन विंग्स तो सबसे पहले आईए इन चिकन विंग्स को हम काट लेते हैं इस तरह से यह विंग्स बाजार में हमें मिलते हैं पूरे और इनको काटना कई बारी बहुत मुश्किल सा हो जाता है तो मैं आपको बताता हूँ कि जो इनके जॉइंट्स हैं उनको आप किस तरह से काट सकते हैं और इसको इस्तमाल करने से पहले ही आप इसका प्रिपरेशन्स कर सकते हैं। यह जो किनारे का हिस्सा है, यह बिल्कुल हमारे लिए यूसफुल नहीं होता, तो इसको हम एक चाकू की सहता से ऐसे निकाल सकते हैं, और इस हिस्से को हम डिसकाड कर देंगे। यह जो दोनों हिस्से हैं, इसको हम कहते हैं ड्रमेट्स, और यह है चिकन विंग, यह दोनों हमारे लिए एडिबल हैं, तो हम इनका इस्तमाल कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको ऐसे साबूत भी रख सकते हैं, या इसको भी आप बीच में से इस तरह काट सकते हैं, यदि इन मिर्च की आपको समझ होगी, तो आप असानी से चाकू से इसको काट सकते हैं, वरना आपका जो चाकू है वो हडडी के ओपर ही अड़ जाएगा, तो इसी तरह से मैं बाकी विंग्स को भी काट लेता हूं, और उसको बाद इसको करता हूं मेरिनेट, और इस तरह से इन चिक मेरे पास कुछ mixed herbs हैं, उनको मैं इस तरह से हाथ में पीस लेता हूं, ऐसा करने से जो इसकी खुश्पु होती है, वो और भी खिल के सामने आती है, अगर आपके पास ताजा हरी herbs हैं, तो आप उसका इस्तिमाल भी कर सकते हैं, इस herbs को डालने के बाद, हम इसे एक बाद टॉ चिकन के उपर रप भी कर सकते हैं इस तरह से यो अब इस तरह से इसको मारिने करने के बाद हम रख लेंगे लगबक 10-15 गलिए चिर रखेंगय के इन विंस को मेरिने दो करने के बारी आती तो हम लेते हैं एक पॉलेथिन का बैग, इसके अंदर हम डालेंगे थोड़ा सा मैदा, मैदे में हम मिलाएंगे ताजा कुटी हुई काली मिर्च, नमक, और इनको एक बारी मिला लेंगे, मैदे को हम भर देंगे इस थैले के अंदर, प्लास्टिक के इस बैग के अंदर, और जो चिकन के पीसिज हमने देगी मिर्च और नमक और हर्ब्स के साथ मेरिनेट किये थे, उनको हम डाल देंगे इस बैग के अंदर, इसको साइड में रख लेते हैं, इसके बाद इसमें हवा भरनी चाहिए, और हवा भरने के बाद हम इसको घुमाएंगे, आप बैक को चारो तरफ घुमाएंगे, तो जितना भी मैदा है, सीजन्ड मैदा, यानि कि मैदे के अंदर हमने नमक और मिर्च मिला रखी है, वो मैदा अब चिकन के चारो तरफ लग जाएगा, और उन जॉइंट में भी जाएगा, स्कीन के नीचे भी जाएगा, जहांबर हम आमूमन जब मैरिनेट करते हैं, या खोट करते हैं, तो मैदा नहीं पहुंचता है, तो इस तरह करने से, सब जगा पे, मैदा पहुंच जाएगा, अब इन चिकन पीसिस को हम निकाल लेंगे, और निकालने के बाद इसको हम डाले तो इस बेकिंग ट्रे में, तो इस बेकिंग ट्रे में हमने पहले से या अलिम्यूनियम फॉइल एक बिचाली है, और इन चिकन पीसिस को अब निकाल के, थोड़ा सा हिलाईए ताकि जो एक्स्ट्रा इसमें मैदा लगा है वो निकल जाए, आप देख रहे होंगे ए खास ब तो हम तेल नहीं डालेंगे, हम तेल को स्प्रे करेंगे, जी हाँ, ऐसा करने से बिलकुल कम मात्रा में तेल इस्तमाल होगा, तो इसके उपर हम थोड़ा सा तेल स्प्रे कर लेते हैं, और आप बारी आती है इसको अवन के अंदर बेक करने की, मैंने अवन को पहले से ही प्र 180 degrees के उपर, तो मैं इसको आप बेक करने जा रहा हूँ, तो आए चलते हैं, अवन के पास, इसको लगेंगे लगदक से 15 मिनिट बेक होने में, तब तक हम बना लेते हैं, कोटिंग सॉस, यानि कि इन विंग्स को अवन से निकालने के बाद, हम किस सॉस में टॉस करेंगे, तो तेल वैसे ही कम लगता है, तो तेल को गरम होने के बाद, इसमें हम डालेंगे, भरी कटा हुआ लसुन, इसको और चॉप कर लेता हूँ, लसुन को चॉप करने के बाद, हम डालेंगे इसको, तेल में जो गरम हो चुका है, लसुन के साथ ही आईए, इसमें डाल देते हैं, ह आप इसको हम आज से हटागे काॉस कर लेते हैं और इसमें डालेंगे हम सिर्का और साथ ही में डालेंगे हम ब्राउन शुगर आप चीनी और विनेगर को थोड़ा सा रिड्यूस करेंगे जैसी इसको रिड्यूस करेंगे थोड़ा सा गाड़ा होना शुरू हो जाता है इसके अंदर हम डालेंगे कुछ स्पाइसिस और कुछ तीखी चीजें तीखी यानि कि हमारे पास ये चिली पेस्ट है, इसका इस्तमाल करेंगे हम, लगबग तीन बड़े चम्मज इसमें हम तीखी पेस्ट डालेंगे, अब इसमें डालते हैं थोड़ा सा और स्पैसी बनाने के लिए चिली पाउडर, आप चाहें तो इसमें काली मिच भी डाल सकत वैसे तो ये सॉस तयार है, लेकिन एक बार देख लें कि हमारे जो चिकन विंग्स हमने अवन में डाले थे, उनका क्या हाला है? अब आप इसको नजदीक आईए और देखिए कि कितना बढ़िया रंग आया है इन चिकन विंग्स का, एक दम सुनहरी, क्रिस्प और अंदर जो मेरिनेशन का टेस्ट है, वो मुझे अभी से चिकन का महसूस हो रहा है, अब इसको एक बार ही पलट लेते हैं और पलटने के अब इसको तूसी तरफ से भी पका लेंगे, तो इनको पलटने के बाद एक बार ही हम फिर से अवन में इसको बेक करते हैं, अब इसको ज्यादा समय नहीं लगेगा, क्योंकि ओवन भी पूरी तरह से गरम है और आधे तो यह पकी चुके हैं, तो आईए इसको वापिस अव इसके कितना बढ़िया और कितना सुनहरी रंग आया है इसके ओपर, अब इन पीसिस को हम इस सॉस में टॉस करेंगे, उसके लिए हम इसको निकाल लेते हैं पहले, यानि कि छुड़ा लेते हैं, सिलोर फाइल से, तो लीजिए चिकन के पीसिस को हमने ट्रे से थोड़ा सा फ और चिकन के पीसिस को हम इस सॉस में टॉस करेंगे, और टॉस करने के बाद आये इसके ओपर डाल लेते हैं भरी कटा हुआ हराप्याज और धनिया, अब एक बार इस चिकन को फिर से मिला लेते हैं, तो लीजिए हमारा क्रिस्प चिकन तयार हो चुका है, अब आप इस रेस्पी का रीकैब देख लिजिए, क्योंकि अभी आपने इस रेस्पी बनानी भी तो है क्रिस्प चिकन विंग्स बनाने के लिए, सबसे पहले एक बड़े बॉल में 10 चिकन विंग्स, एक छोटा चमच देगी मिर्च का पाउडर, एक छोटा चमच ड्राई हर्ब्स और स्वाध अनुसार नमक डाल कर अच्छे से चिकन पीसिस को मैरिनेट कर लें और फ्रिज में एक 180 डिग्री सेल्सियस पर 10 से 15 मिनिट के लिए या चिकन विंग्स के पक्ने तक बेक करें, सबस बनाने के लिए एक गरम पैन में एक छोटा चमच तेल, एक छोटा चमच बरी कटा लसुन, एक छोटा चमच अधरक का पेस्ट, तीन बड़े चमच चिली पेस्ट, एक के उपर बरी कटा हरा प्याज और बरी कटा हरा धनिया डाल कर अच्छे से मिला लें और गरमा गरम सर्व करें